नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं रोहित भार्गव अतुल्य एकेडमी में आप सभी का स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज का अपना टॉपिक है मध्यप्रदेश की प्रमुख नदियां। हमने पिछले टॉपिक में देखा था नर्मदा नदी, आज हम देखेंगे आगे ताप्ती नदी और अन्य नदियां। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं ताप्ती नदी तंत्र। तो ताप्ती नदी दोस्तों बैतूल की मुलताई तहसील से निकलती है। यहाँ पर मैप में दिखाया गया है, ताप्ती नदी बैतूल की मुलताई तहसील से निकलती है और ये महाराष्ट्र होते हुए फिर बुरहानपुर में आती है दोस्तों। फिर महाराष्ट्र होकर गुजरात से होते हुए अरब सागर में जाकर मिलती है। तो ताप्ती नदी तीन राज्यों में बहती है दोस्तों, मध्यप्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात, और अरब सागर पे जाकर मिल जाती है। दोस्तों ताप्ती नदी की कुल लंबाई है 724 किलोमीटर। कितनी है? 724 किलोमीटर। तो इतना हमें ताप्ती नदी के बारे में पता होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तीन राज्यों से बहती है, ठीक है, बुरहानपुर से भी बहती है और अंत में जाकर ये अरब सागर में मिल जाती है। आगे है यहाँ पर दोस्तों वर्धा नदी। वर्धा नदी दोस्तों निकलती है बैतूल के वर्धन शिखर से। कहाँ से निकलती है? बैतूल के वर्धन शिखर से, और इसकी लंबाई है 528 किलोमीटर। वहीं सिवनी के पारसवाड़ा से वैनगंगा नदी निकलती है और वर्धा और वैनगंगा दोनों का संगम होता है प्राणहिता में। तो दोस्तों वर्धा नदी की कुल लंबाई है 528 किलोमीटर, वैनगंगा की है पाँच सौ उनासी किलोमीटर और दोनों आगे जाकर मिल जाती है गोदावरी नदी में। ठीक है, तो वर्धा और वैनगंगा नदी का संगम होता है प्राणहिता और ये दोनों आगे जाकर मिल जाती है गोदावरी नदी में। आगे यहाँ पर ऊपर दोस्तों अगली है केन नदी। तो केन नदी निकलती है दोस्तों कटनी के कैमूर पर्वत से। कहाँ से? कटनी के कैमूर पर्वत से, और ये जाकर मिल जाती है दोस्तों यमुना नदी में, और ये मिलती है उत्तर प्रदेश के हमीरपुर में। कहाँ मिलती है? उत्तर प्रदेश के हमीरपुर में। और केन नदी की कुल लंबाई है 427 किलोमीटर। तो यहाँ पर हमने तीन नदियाँ देखी है, ताप्ती नदी देखी है दोस्तों, वर्धा नदी देखी है, वैनगंगा देखी है और हमने यहाँ पर केन नदी देखी है। तो ये मैप आप बना सकते हो यहाँ से दोस्तों। आगे देखते हैं हम यहाँ पर दोस्तों कुछ अन्य नदियाँ। पहले देखते हैं हम यहाँ पर दोस्तों माही नदी। दोस्तों माही नदी निकलती है धार के अमझेरा के भिंडा गांव से। कहाँ से? धार के अमझेरा के भिंडा गांव से, और इसकी कुल लंबाई है 580 किलोमीटर। दोस्तों माही नदी तीन राज्यों में बहती है, मध्यप्रदेश, गुजरात और राजस्थान। तीन राज्य मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान। मध्य प्रदेश के झाबुआ और रतलाम से बहती हुई ये जाकर गुजरात से होके आगे मिलती है अरब सागर में। कहाँ मिलती है? अरब सागर में। माही नदी एकमात्र नदी है जिसे कर्क रेखा होकर गुजरती है, या कर्क रेखा को दो बार काटने वाली एकमात्र नदी कौन सी है? माही नदी। यहाँ पर मैप में दिखाया है, ये रही हमारी कर्क रेखा और इसको माही नदी दो बार काट रही है। ठीक है दोस्तों, तो माही नदी के इतने फैक्ट हमें याद होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं यहाँ पर बेतवा नदी। दोस्तों बेतवा नदी रायसेन के कुमरा गांव से निकलती है। कहाँ से? रायसेन के कुमरा गांव से, जिसकी कुल लंबाई है 480 किलोमीटर और ये सागर, विदिशा, अशोकनगर, निवाड़ी होते हुए उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सिकरी में जाकर मिल जाती है। और वो कौन सी नदी में जाकर मिलती है? यमुना नदी। ठीक है दोस्तों, तो इतना हमें पता होना चाहिए बेतवा नदी के बारे में। आगे हम यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, अगली नदी है हमारी टोंस नदी। कौन सी दोस्तों? टोंस। दोस्तों सतना के कैमूर पहाड़ी से टोंस नदी निकलती है। कौन सी? सतना के कैमूर पहाड़ी से टोंस नदी निकलती है, जो रीवा से होते हुए उत्तर प्रदेश से होते हुए गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। कहाँ जाकर मिलती है? गंगा नदी में। दोस्तों टोंस नदी की कुल लंबाई है 320 किलोमीटर, इतना हमें पता होना चाहिए। और ये गंगा की कैसी नदी है? सहायक नदी। अगला है दोस्तों यहाँ पर सोन नदी। तो दोस्तों सोन नदी निकलती है यहाँ पर अनूपपुर की अमरकंटक की पहाड़ियों से। कहाँ से दोस्तों? अनूपपुर की अमरकंटक की पहाड़ियों से। ये रहा दोस्तों सोन नदी का उद्गम, अनूपपुर की अमरकंटक की पहाड़ी से सोन नदी निकली है, जिसकी 780 किलोमीटर लंबाई है। यह शहडोल, रीवा, सीधी, सिंगरौली उत्तर प्रदेश में होते हुए बिहार के पटना में जाकर मिल जाती है। तो दोस्तों क्वेश्चन कई बार बनता है कि सोन नदी की कुल लंबाई कितनी है? 780 किलोमीटर। तो यहाँ पर हमने तीन नदियाँ देखी है दोस्तों, माही नदी देखी है, बेतवा नदी देखी है, टोंस नदी देखी है और सोन नदी। तो इतनी नदियाँ हमें मध्यप्रदेश की प्रमुख रूप से याद होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ तक हमने देखी है मध्यप्रदेश की प्रमुख नदियाँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।